राजनीति के धुरंधर माने जाने वाले छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री अजीत जोगी का निधन हो गया है। उन्होंने रायपुर के नारायणा अस्पताल में 3:30 बजे आखिरी सांस ली। जोगी लंबे समय से तबीयत खराब होने की वजह से अस्पताल में भर्ती थे। अजीत जोगी ने अपने करियर की शुरुआत बतौर कलेक्टर की थी, जिस दौरान वो इंदौर में कलेक्टरी कर रहे थे तब वो तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी के संपर्क में आ गए। 1986 के आसपास उन्होंने कांग्रेस ज्वाइन कर ली और सक्रिय राजनीति में प्रवेश किया। इसके बाद जोगी का राजनीतिक सिक्का चमकता गया और वो 1986 से 1998 तक राज्यसभा के सदस्य रहे। इस दौरान वो कांग्रेस में अलग-अलग पद पर कार्यरत रहे। वहीं 1998 में रायगढ़ से लोकसभा सांसद चुने गए। साल 2000 में छत्तीसगढ़ का गठन हुआ। इस दौरान उस क्षेत्र में कांग्रेस को बहुमत था। यही कारण रहा कि कांग्रेस ने बिना कुछ देरी के अजीत जोगी को ही राज्य का मुख्यमंत्री बना दिया। जोगी 2003 तक राज्य के सीएम रहे। उसके बाद जोगी की तबीयत खराब होती रही और उनका राजनीतिक ग्राफ भी गिरता रहा। 2016 में उन्होंने कांग्रेस से अपनी राह अलग करते हुए जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ के नाम से नई पार्टी बना ली। विधानसभा चुनाव से ठीक पहले उन्होंने अपनी ये पार्टी बनाई थी। फिर उन्होंने बहुजन समाज पार्टी के साथ गठबंधन करते हुए खुद के बारे में कहा कि इन चुनाव में वो किंग मेकर की भूमिका निभाएंगे, लेकिन उनका ये गठबंधन कामयाब नहीं हो पाया और कांग्रेस की लहर में भारतीय जनता पार्टी के साथ-साथ जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ का भी प्रदर्शन निराशाजनक रहा। 2018 के विधानसभा चुनाव में अजीत जोगी की पार्टी केवल 3 सीटें ही जीत पाई और कांग्रेस ने पूर्ण बहुमत से जीत हासिल कर भूपेश बघेल के हाथों में छत्तीसगढ़ की कमान सौंपी। हालांकि बघेल ने कहा था कि अगर अजीत जोगी पहले चले गए होते तो कांग्रेस प्रदेश में पहले ही सत्ता पर काबिज हो जाती। हालांकि पूर्व मुख्यमंत्री अजीत जोगी अपने कई कामों से जनता के दिलों पर राज करते थे और आज जनता के दिलों पर राज करने वाला ये व्यक्ति हमारे बीच नहीं रहा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.